नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. 6 अगस्त बिहार का कोरोना अपडेट बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जारी कर दिया है। जैसा कि बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जानकारी दी है, उसके अनुसार पिछले 24 घंटे में पूरे बिहार से चौंतीस सौ चौंतीस सौ सोलह नए संक्रमित मरीज निकलकर सामने आए हैं कोरोना के। इन चौंतीस सौ सोलह नए संक्रमित मरीजों के साथ ही बिहार में अब कुल संक्रमित मरीजों की संख्या अड़सठ हजार को पार कर चुकी है। जो कुल संक्रमित मरीजों की संख्या है वो अड़सठ हजार एक सौ अड़तालीस हो गई है। बिहार में पिछले 24 घंटे में बिहार की राजधानी पटना से 600, वहीं कटिहार से 200, जबकि अन्य ईस्ट चंपारण, भागलपुर, रोहतास, सहरसा, वैशाली, मुजफ्फरपुर, नालंदा, इन जिलों से भी 100 से ज्यादा संक्रमित मरीज पिछले 24 घंटे में मिले हैं। एक नजर पहले डाल लीजिए कि पिछले 24 घंटे में किस जिले से कितने संक्रमित मरीज मिले हैं। अररिया 77, अरवल 33, औरंगाबाद 28, बांका अंठावन, बेगूसराय छियासठ, भागलपुर 128, भोजपुर 90, बक्सर बानवे, दरभंगा 40, ईस्ट चंपारण 190, गया 77, गोपालगंज 24, जमुई 42, जहानाबाद 29, कैमूर 3, कटिहार 234, खगड़िया 50, किशनगंज 24, लखीसराय 43, मधेपुरा 44, मधुबनी 75, मुंगेर सत्तावन, मुरादाबाद जिनका सैंपल जमुई में कलेक्ट किया गया था एक, मुजफ्फरपुर 118, नालंदा 102, नवादा 43, पटना 603, पूर्णिया 80, रोहतास 116, सहरसा 101, समस्तीपुर एक सौ उनचालीस, सारण चौरानवे, शेखपुरा उनहत्तर, शिवहर 14, सीतामढ़ी पैंसठ, सिवान बानवे, सुपौल 33, वैशाली एक सौ तिरसठ, वेस्ट चंपारण नवासी। इस तरह पिछले 24 घंटे में सभी जिलों से, बिहार के सभी 38 जिलों से 3416 नए संक्रमित मरीज मिले हैं। पिछले 24 घंटे में बिहार के 10 जिले, 38 जिलों में से 10 जिले ऐसे रहे हैं जहां से 100 से ज्यादा संक्रमित मरीज एक दिन में मिले हैं। हालांकि एक बात और है जो देखने वाली है यहां पर कि जो टेस्टिंग की जो संख्या है वो अब बिहार में 50,000 को पार कर चुकी है, यानी प्रतिदिन 50,000 से ज्यादा टेस्ट अब बिहार में होने लगे हैं। ये संख्या और बढ़ेगी धीरे धीरे प्रतिदिन, जैसा कि स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत ने भी बताया है कि इस संख्या जो है जांच की उसे और बढ़ाना है, क्योंकि बिहार की जो जनसंख्या है वो 12-13 करोड़ की है, तो ये ध्यान रखने वाली बात है। यूपी में भी आप देख सकते हैं जहां 1 लाख 1.5 लाख के आसपास जांच प्रतिदिन हो रहा है। बिहार को भी जरूरत है कि जल्द से जल्द 1 लाख जांच को टच करे प्रतिदिन।
बिहार में जो कोरोना का फैलाव है वो बढ़ते जा रहा है। कोरोना का जो संक्रमण है, जो चैन है, वो टूटता नजर नहीं आ रहा है, बल्कि नया संक्रमण बनते ही जा रहा है। हालांकि कई ऐसे कंटेनमेंट जोन देखने को मिल रहे हैं जो अब निष्क्रिय हो गए हैं, यानी अब उन्हें कंटेनमेंट जोन के श्रेणी से हटा दिया गया है, खत्म कर दिया गया है, लेकिन उनकी जगह पर सभी जिलों में नए कंटेनमेंट जोन जो है वो बनते जा रहे हैं। वो एक समस्या है बिहार के लिए कि नए कंटेनमेंट जोन जो है वो लगातार बनते जा रहे हैं, उसमें रुकावट नहीं है। अगर एक जगह कंटेनमेंट जोन को खत्म किया जा रहा है तो दूसरे जगह कंटेनमेंट जोन बनता जा रहा है। इस चेन को तोड़ना बहुत जरूरी है और लगातार स्वास्थ्य विभाग प्रयास कर रहा है, अधिकारी जो है वो प्रयास कर रहे हैं, सरकार प्रयास करती अब नजर आ रही है, पहले तो नजर नहीं आ रही थी। देखना होगा कि बिहार जल्द से जल्द एक लाख जांच को कब छूता है। तो ये थी आज की खबर कि बिहार में पिछले 24 घंटे में चौंतीस सौ सोलह नए संक्रमित मरीज मिले हैं। बिहार में जो कुल आंकड़ा है संक्रमण का वो अड़सठ हजार एक सौ अड़तालीस हो चुका है। फिलहाल के लिए इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।